नमस्कार, मैं praveen bajpai अपने यूट्यूब चैनल मैं ही praveen bajpai पे आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो ssc chsl, CGL और cpo वालों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है, बहुत बड़ी अपडेट। एसएससी ने अभी आपका जो रीशेड्यूल आपका एग्जाम का है वो जारी कर दिया है। आप लोग देख पा रहे होंगे, मैंने नोटिस खोल रखा है। देखिए, the staff selection commission has decided to reschedule its following examination as per the details given below. यहाँ पे कौन कौन से एग्ज़ाम की डेट आ गई है। एक तो आपका सब इंस्पेक्टर यानी कि CPOSI का, दूसरा है आपका कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल का एग्ज़ाम, और तीसरा है आपका ती-, दूसरा है आपका कंबाइंड हायर सेकेंडरी लेवल का एग्ज़ाम, और तीसरा है आपका कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल का एग्ज़ाम। जो CPOSI का जो एग्ज़ाम है उसका जो नया शेड्यूल है वो 26 जुलाई यानी कि 26 जुलाई को एग्ज़ाम होगा। जो आपका कंबाइंड ग्रेज जो हायर सेकेंडरी का एग्ज़ाम है यानी कि जो आपका कुछ दिनों का एग्ज़ाम बचा हुआ था वो शेड्यूल किया गया है 4 अगस्त से लेकर के 12 अगस्त तक। और उसके बाद ग्रेजुएट लेवल का जो एग्ज़ाम है वो जस्ट उसके अगले दिन यानी कि 13 अगस्त से 24 अगस्त तक आपका एग्ज़ाम ये चलने वाला है। तो आप लोग देख पा रहे होंगे कि एसएससी जो है पूरा एक्टिव मोड में आ गई है। तो जो बच्चे chsl एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं और CGL की प्रिपरेशन कर रहे हैं या cpo की कर रहे हैं तो एक्टिव मोड में प्रिपरेशन करना स्टार्ट कर दीजिए। और जो chsl 2019 वाले एस्पिरेंट हैं, मैं उनको भी ये गाइड करना चाहता हूं कि आप भी अपनी टाइपिंग जो है वो ज़ोरों शोरों से करना स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि जब रिजल्ट आएगा तो एसएससी आपको टाइम नहीं देगी। तो ये बहुत बड़ी अपडेट है ssc chsl और CGL और cpo वाले कैंडिडेट के लिए। तो आप अपने एग्ज़ाम की डेट का इंतज़ार कर रहे थे और फाइनली आपके एग्ज़ाम की डेट आ भी गई है। और मैंने भी आपको बताया था कि आपका जो एग्ज़ाम है वो जुलाई से स्टार्ट हो जाएगा। तो जुलाई में आपका शेड्यूल है सब इंस्पेक्टर का एग्ज़ाम CPOSI का, उसके बाद आप देखिए आपका chsl का एग्ज़ाम अगस्त में है और आपका जो ग्रेजुएट लेवल का एग्ज़ाम है वो भी अगस्त में है। तो ये बहुत बड़ी अपडेट है। तो जो भी बच्चे chsl और CGL और cpo की तैयारी कर रहे हैं तो तैयारी में जुट जाइए, बहुत कम टाइम आपके पास बचा है। तो अगर वीडियो को आपने यहाँ तक देखा है तो जो भी अपडेट मैंने दी आपको सेटिस्फैक्ट्री लगी होगी तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। उसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।